हेलो फ्रेंस आज हम बनाएंगे चटपटी कोरन चाट जो कि एक हेल्दी रेसीपी है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी है और इसे हम बहुत ही असानी से अपने घर पर ही बना सकते हैं तो चलिए फ्रेंस इस रेसीपी को शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो फ्रेश कोर्न लिये हैं इनका छिलका उतारके इने अच्छे से साफ कर लिया है और इस तरह मैंने इन दोनों को ऐसे दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है अब मैंने पैन में एक लीटर पानी को उबाल लिया है अब हम कोर्न को प जमच नमक डाल दिया है अगर आप चाहें तो इसे कुकर में डाल कर भी एक सिटी लगवा सकते हैं लेकिन मैं यहां पर सिधा पतीले में ही उबाल रहे हूं इसलिए इसे थोड़ा सा हम धक कर उबालेंगे ध्यान रहें इसे पूरी तरह से ना धके धक्ते वक्ते से साइड मे बाहर आती रहें बाकी चाट के लिए हमें ज्यादा वेजिटेबस यूज़ करने के जुरूरत नहीं है उसके लिए सिर्फ हमें दो प्यास दो टमाटो एक हरी मिच्छी काफी है इन सब को हम बारीक बारीक काट लेंगे उधर कॉर्ण को उबलते हुए भी दस मिनिट हो आप इसे ऐसे साइड में सी किसी कपड़े से पकड़ते हुए इसके सारे दानों को अलग कर लें इस तरह चाकू से ही है सारे दाने बहुत ही जल्दी निकल जाएंगे दोस्तों इस तनेक को बनाने में एक परसेंट भी ओयल का यूज नहीं होता है और अब हम लेंगे एक पलेट और उसमें कटा हुआ प्यास, टुमाटर और हरी मिर्च डाल देंगे और जो उबले हुए कॉर्ण है वो भी मिला देंगे उपर से मिलाएंगे हम इसमें दो तीन चमच टुमेटो सॉस लगभग आथा चमच सेजुआन सोस एक चुथाई मैंने इसमें नमक डाला है क्योंकि नमक मैंने उबालते टाइम भी डाला था और चट्मियों में भी थोड़ा बहुत नमक होता है थोड़ा सा मैंने इसकी उपरा से चाट मसाला स्पिंकल किया है और एक चुथाई चमच मैंने यहां काली मिर्च का पाउडर मिलाया है और लास्ट में इसके उपर आधे निम्बू को निचोड़ देंगे और बस इन सब को मिला देंगे अच्छे से और यह सर्विंग के लिए त्यार है तो दोस्तों ट्राइ कीजिए इस रेसिपी को और हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपको यह रेसिपी कैसे लगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें कि अुमन भूलें